जय गौ माता की, जय भारत माता की। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि माँ जगदम्बा की कृपा से आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं अंशुमन शर्मा आप सबका आपके चैनल ज्योतिष साधना केंद्र में स्वागत करता हूं। आज का विषय हमारा रहने वाला सूर्य को लेके, किन कारणों से हम government job से रह जाते हैं, हजारों प्रयास करने के बाद भी हम कुछ ही निजी पॉइंटों से हम नौकरी को पाते पाते पीछे रह जाते हैं। क्या ऐसे कारण रहते हैं और क्या कारण ऐसे रहते हैं कि हमारा स-, हमारे शरीर के कुछ अंग काम नहीं करते हैं, बार बार मुंह में थूक आना और प्रेम का भूत सवार होना। जी हाँ दोस्तों, ये प्यार का भूत किन ग्रहों के कारण आ, मानसिक स्तर पर इतना हैवी हो जाता है कि परिवार के लिए आ, उस इंसान के दिल में कोई जगह नहीं रहती है, केवल वो प्यार को ही महज स्थान देता है और फिर बाद में उसको पछताना पड़ता है। इसी विषय पर आज की हमारी चर्चा रहेगी और आप लोगों से आग्रह, यदि आप नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो दोस्तों, यदि आप सोशल मीडिया के किसी भी माध्यम से इस वीडियो को देख रहे हैं तो पूरी जानकारी आपको आपके चैनल ज्योतिष साधना केंद्र यूट्यूब पर प्राप्त होगी। आ, चैनल का लिंक आपको वीडियो के साथ में मिल जाएगा, तो आप चैनल पर जाइएगा और वीडियो को पूरी देखिएगा, क्योंकि अधूरा ज्ञान किसी काम का नहीं होता। पूरा ज्ञान से ही आप अपने जीवन में प्रभाव स्थितियों को समझ सकते हैं और बदलाव भी कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं इसी विषय पर कि सूर्य किन स्थानों पर शुभ रहता है और किन स्थानों पर अशुभ रहता है। परंतु दोस्तों, मैं एक आग्रह करना चाहूँगा कि ये डिपेंड ये भी करता है कि आपका लगन कौन सा है। तो आज हम संपूर्ण जानकारी तो नहीं दे पाएंगे, पर जितनी भी जानकारी होगी आपके लिए बहुत अहम होगी और इस जानकारी को आप लगन के साथ ही स्पष्टीकरण वो आप कुंडली का विश्लेषण करवाकर ज़्यादा अच्छा ज्ञान अपनी कुंडली का प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, जन्म स्थान में यदि लगन में सूर्य बैठता है तो यहाँ पर क्या, क्या होता है कि स्थान नाश, यानी कि उस स्थान का सूर्य नाश कर देता है। और द्वितीय स्थान में जो है भय रहता है इंसान को। यदि सूर्य द्वितीय भाव में बैठ जाता है तो वहां पर क्या रहता है कि उस इंसान को जो है भय रहता है। तृतीय स्थान में सूर्य की स्थिति धन लाभ की देती है, यहाँ पर सूर्य बड़ा अच्छा फल देता है तृतीय स्थान में। और चतुर्थ स्थान पर जो है मान हानि, यानी कि सम्मान पर जो है ठेस पहुंचती है, सम्मान आ, मिल नहीं पाता है, बहुत ज़्यादा प्रयास करने पर भी जो है सम्मान में कहीं ना कहीं हानि होने को मिलती है। पंचम स्थान में निर्धनता, पंचम स्थान का सूर्य जो है वो निर्धनता की तरफ लेके जाता है। बहुत ज़्यादा धन कमाने पर भी जो है धन की स्थिरता नहीं कर पाते हैं। षष्ठम स्थान में शत्रु हानि, यानी कि यदि छठे स्थान में सूर्य बैठ जाता है तो आपके ऊपर शत्रु ज्यादा हैवी रहने वाले हैं।
सप्तम स्थान में लाभ और हानि, यहाँ पर सूर्य क्या है कि मिला जुला फल देता है, यानी कि आपको लाभ भी देता है और हानि भी साथ के साथ में देता है। और इसके अलावा और आगे भी हम इसकी जानकारी आपको देंगे सप्तम स्थान की क्या इंटरेस्टिंग जानकारी आपके लिए है। तो दोस्तों अष्टम स्थान में जो है सूर्य पीड़ा देता है, अत्यधिक पीड़ा, बहुत ज़्यादा प्रयास करने पर भी जो है सम्मान नहीं मिल पाता है और कहीं ना कहीं उसके मन को जो है ठेस पहुंचती है, तो ये पीड़ा का कारण बनता है। नवम स्थान में कांति हानि, कांति हानि पहुंचती है। और दसम स्थान में जो है सूर्य कार्य सिद्ध करता है। अगर आपका दसवें स्थान पर सूर्य है, दसवें स्थान पर सूर्य यदि उपस्थित है तो वो कहीं ना कहीं आपको कार्य में सिद्धि दिलाएगा। एकादश स्थान में धन लाभ, यहाँ पर तकरीबन कोई भी ग्रह होता है वो लाभ की स्थिति में रहता है, तो सूर्य भी यहाँ पर आपको उत्तम फल देने वाले हैं। द्वादश स्थान में महान कष्ट व धन हानि, जो है आपका द्वादश स्थान में महान कष्ट यानी कि अत्यधिक मात्रा में कष्टों को झेलना और धन हानि होना, यहाँ पर सूर्य इस तरह के परिणाम देता है। अब दोस्तों हम ये डिपेंड करता है लगन की स्थिति के ऊपर, तो यहाँ पर ये बड़ी अहम जानकारी है आपके लिए कि आप अपने लगन स्थान का ज्ञान जरूर कर लीजिएगा। अब घर में यहाँ पर हम एक छोटे उदाहरण से भी हम सूर्य की स्थिति को जान सकते हैं कि सूर्य हमारे लिए किस तरह का फल देने वाला है। घर में यदि आप जमींदार हैं, खेती करते हैं, तो पशु रखते हैं, तो घर में भैंस का गुम होना या आपके जानवर का गुम होना, कोई भी जानवर आप इस तरह का रखते हैं तो अगर सूर्य आपका अच्छा नहीं है तो पशु बार-बार मर भी जाते हैं और या गुम हो जाते हैं। इस तरह की स्थिति को सूर्य जो है प्रभाव देता है। मुंह में बार-बार थूक आना दोस्तों, जी हाँ, अगर किसी के बार-बार मुंह में थूक आता है तो जान लीजिए कि सूर्य की स्थिति आपके लिए अच्छी रहने वाली नहीं है। गला हमेशा इन्फेक्शन से भरा रहता है तो ये कहीं ना कहीं सूर्य से जुड़ा हुआ कारण हो सकता है। वो आपका कुंडली से, आपका कुंडली से आप अच्छे से विश्लेषण करवाएंगे तो आपको इसका संपूर्ण ज्ञान हो पाएगा। शरीर के अंग निकम्मे हो जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर सूर्य अच्छा नहीं रहता है तो कहीं ना कहीं हमारे कुछ अंग काम नहीं करते हैं और करते हैं तो उनमें कहीं ना कहीं पीड़ा बनी रहती है, तो शरीर स्वस्थ नहीं रहता है, ज़्यादातर अस्वस्थ ही शरीर रहता है। तो ये भी कहीं ना कहीं सूर्य के अच्छा न होने का कारण है। सूर्य के साथ मित्र ग्रह होने पर व्यक्ति अपने पिता की अपेक्षा ज़्यादा अपने भाग्य में उन्नति करता है। यदि सूर्य के साथ उसका कोई मित्र ग्रह बैठ जाता है तो कहीं ना कहीं जो है बच्चा अपने माता पिता से ज़्यादा अपने जीवन में तरक्की करता है, अत्यधिक मात्रा में धन को जोड़ता है। एग्जाम्पल फॉर के आज तक आप भविष्य में देखें बहुत से ऐसे रहे हैं जिनके फादर बहुत गरीब स्थिति में रहे हैं। धोनी को ले लीजिए, हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी को ले लीजिए, तो कहीं ना कहीं इनका सूर्य और सूर्य के साथ कोई मित्र ग्रह बैठने के कारण ये जीवन में अत्यधिक तरक्की कर पाए हैं।
अब हम बात करते हैं दोस्तों, सूर्य, शुक्र व शनि के टकराव होने पर पत्नी को कष्ट भी मिलता है। जी हाँ, सूर्य के साथ यदि शुक्र और शनि की युति बन जाती है तो कहीं ना कहीं पत्नी के स्वास्थ्य में बार बार गिरावटें आती हैं, कभी ठीक हो जाता है, कभी अत्यधिक खराब रहता है। तो इस तरह की स्थितियाँ जो है सूर्य के साथ जो है इन दो ग्रहों के बैठने से टकराव की स्थिति बन जाती है और पत्नी का यदि दोस्तों देखिए सूर्य जिस स्थान पर बैठता है, मान लीजिए कि द्वितीय भाव में बैठता है, वह स्थान शुक्र का है, तो यहाँ पर क्या होगा कि शुक्र का प्रभाव ऑलरेडी कम हो जाएगा। इसका बड़ा कारण क्या रहता है कि सूर्य जो है एक बड़ा प्रभावशाली ग्रह है, क्योंकि पूरे संसार को जो है, पूरी दुनिया को रोशन करता है, पूरे ब्रह्मांड में जो है रोशनी का कार्य सूर्य करता है। तो सूर्य की जो एनर्जी है वो अत्यधिक मात्रा में निकलती है कि जिस कारण यदि हम भी सूर्य के निकट जाते हैं तो हमारा भी कहीं ना कहीं विनाश का कारण हमारा सूर्य के नज़दीक जाना हो सकता है। तो उसी प्रकार से सूर्य यदि आपकी कुंडली के जिस भी स्थान में जिस भी ग्रह के साथ बैठता है तो कहीं ना कहीं वह स्थान प्रभावित हो जाता है और उस घर का मालिक उत्तम फल नहीं दे पाता है। अब यदि सूर्य के साथ चंद्रमा और मंगल की युति बन जाती है तो यह भी बड़ी गंभीर बनती है कुंडली के अंदर। तो यहाँ पर क्या स्थिति बनती है, और साथ में यदि केतु हो जाए तो यह और भी ज़्यादा जो है कठिन कार्य बन जाता है, माता पिता का बीमार रहना या संतान का बीमार रहना। तो ये स्थितियाँ भी इंसान को जो है देखने को मिलती हैं। तो अब हम बढ़ते हैं सूर्य के साथ यदि राहु बैठ जाता है तो वहाँ पर क्या स्थिति रहती है। तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग स्थिति रहने वाली है कि यदि सूर्य के साथ राहु बैठ जाए तो व्यक्ति हमेशा गंदे विचारों से लिप्त रहता है, यानी कि उसके मानसिक स्तर में जो है विचार हमेशा गंदे ही आएँगे, क्योंकि आत्मा के साथ राहु का कोई मेल नहीं है, सूर्य आत्मा का कारक है। तो यहाँ पर इंसान जो है गंदे विचारों से लिप्त रहता है और उसको केवल अपनी हवस, अपनी इच्छा पूरी करने से ही मतलब रहता है, उसे धर्म और अधर्म का कोई ज्ञान नहीं रहता है। माता पिता को क्या स्थान देना चाहिए वहाँ इंसान ये चीज़ नहीं सोच सकता है, केवल उसे अपना और अपनी वाइफ का और अपने परिवार से ही उसको मतलब रहता है। तो माता पिता को हमेशा उस संतान संतान की तरफ से कष्ट ही देखने को मिलते हैं, क्योंकि वो धर्म का और अधर्म का तो विचार ही नहीं कर पाता ना। देखिए माता पिता और पारिवारिक स्थितियों को हम कैसे उनका जो है ध्यान रख सकते हैं जब हमें धर्म और अधर्म का ज्ञान हो। यदि हम प्रेम में या मोह में इतने ज़्यादा लिप्त हो जाते हैं कि जहाँ हम ये नहीं देख पाते हैं कि गलत क्या है, सही क्या है, और गलत के साथ हम आगे बढ़ते हैं, तो वहाँ कहीं ना कहीं आपके साथ सूर्य का राहु का मिलन है कि आप सही को देख नहीं पाते हैं। और प्यार का इस कदर भूत सवार रहता है कि पत्नी के अलावा या फिर आपके कोई अफेयर है कि उसके साथ कुंडली के अनुसार वो इंसान इतना लिप्त रहता है, इतना मगन रहता है कि उसको समय रहते धर्म और अधर्म का ज्ञान नहीं रह पाता है। ये सूर्य के साथ यदि राहु बैठ जाता है तो इंसान के दिमाग पर प्यार का, प्रेम का भूत बहुत ज़्यादा भयानक रूप से सवार हो जाता है और इंसान को ज्ञान हो पाता है, पर वो उस समय पर स्थितियाँ पीछे चली जाती हैं और इंसान बहुत आगे चला जाता है। वो रिश्ते भी नहीं बचते हैं जिनके लिए उसको जब बाद में ज्ञान होता है कि मैंने उस समय पर गलत किया। तो दोस्तों, यदि आप इस तरह की स्थिति में हैं तो आप जान लीजिए कि आपके साथ राहु का कहीं ना कहीं सम्मेलन है। तो आप अपनी कुंडली के अकॉर्डिंग सूर्य का कोई ना कोई उपाय जरूर कीजिएगा, वरना ये स्थिति आपको अत्यधिक कष्ट देने वाली है। अब दोस्तों, जो लोग government job के लिए प्रयास करते हैं, देखिए प्रथम स्थान में सूर्य ऊंच का है, अच्छे परिणाम, और सप्तम स्थान में सूर्य नीच का हो जाता है। पर यह डिपेंड करता है कि लगन कौन सा है, ठीक है, लगन कौन सा है तो वहां पर सूर्य का प्रभाव चेंज हो जाता है। अब जो गवर्नमेंट, बहुत से हमारे पास प्रश्न आते हैं कि गुरुजी हम लोगों ने अत्यधिक प्रयास किए परंतु government job नहीं मिल पाती, मिल पाती है। तो इसमें एक बड़ा रीजन क्या रहता है कि जिस इंसान की कुंडली में एक बार भी यदि वो किसी एक दो नंबर से रह जाता है, यदि आप स्टडी करते समय यदि आपकी कुंडली में आप एक दो नंबर से रह जाते हैं तो ये कारण कहीं ना कहीं आपके जीवन में government job में बाधा बनने वाला है। बहुत कम लोगों को यदि जिनकी कुंडली में रीचेकिंग की स्थिति बन जाती है तो उनको बहुत कम, मैं कहूँगा कि सौ में से केवल दो परसेंट ही ऐसे लोग हैं जिनका जुनून बहुत ज़्यादा एक उग्र रूप में जो है उनके सवार होता है जुनून के, उन्हें government job पानी है, तो वही लोग केवल जॉब को प्राप्त कर पाते हैं। और जो है सम स्थिति में प्रयास करने वाले जो है जिनका रीचेकिंग हो जाती है कुंडली में, यदि वो एग्जाम में एक दो नंबर से रह जाता है उनका, फिर उन्हें रीचेकिंग का फॉर्म भरना पड़ता है और फिर वो अपना जो है रीचेकिंग का वो कंप्लीट प्रोसेस करने के बाद ही आगे बढ़ते हैं। तो उन लोगों के लिए जो है government job में प्रयास करना चाहिए तो जुनून के साथ करना चाहिए। अगर आप सम स्थिति में हैं तो आपको आपके अत्यधिक फार्म भरने पर कोई लाभ नहीं मिलने वाला है। तो दोस्तों, इसके अलावा सूर्य की और भी जानकारी आपको, आपको गूढ़ रहस्य आपको हमारे जो है यूट्यूब चैनल से मिल सकते हैं। यदि आपके मन में कोई किसी भी प्रकार का कोई प्रयास है, कोई धर्म से संबंधित है या प्रकृति से संबंधित है, या फिर आप विज्ञान या फिर आप दैविक शक्तियों के बारे में यदि किसी प्रकार का कोई प्रश्न आपके मन में है वो आपको परेशान कर रहा है, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर या फिर हमारे व्हाट्सएप दिए गए नंबर पर आप अपना प्रश्न कर सकते हैं। तो हम उसके बारे में आपके ज्ञान के अनुसार भी और आपके माध्यम से और लोगों को भी उसका ज्ञान मिल पाए तो उसके बारे पर हम विश्लेषण भी करेंगे और एक वीडियो भी बनाएंगे। तो दोस्तों, किसी भी प्रकार की कोई भी परेशानी है, आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज भेज सकते हैं। और यदि जानकारी आपको ये अच्छी लगे तो आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि हमें जानकारी कैसी लगी है और आगे आप किस विषय पर जानना चाहते हैं, तो हम उस पर ही आपके माध्यम से और लोगों के लिए भी एक अच्छी जानकारी लेकर आप लोगों के समक्ष आएंगे। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, फिर किसी नए विषय पर आप लोगों के समक्ष आते हैं। तब तक के लिए सर्दी का मौसम प्रारंभ हो चुका है। यदि आपके आसपास में कोई गरीब लोग हैं, उनके पास वस्त्र नहीं है या बेजुबान ठंड में बाहर तड़प रहे हैं, तो आप उनके लिए छोटा सा प्रयास ज़रूर कीजिएगा, या कोई वस्त्र का या फिर खाने की कोई ऐसी चीज़ उनको दीजिएगा जो शरीर में गर्मी पैदा करें और वो ठंड से लड़ने में जो है समक्ष हो पाएँ, वो इंसानों के लिए भी और बेजुबानों के लिए भी। तो इसी इसी के साथ दोस्तों जय गौ माता की, जय भारत माता की।